आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello friends, आईए question को देख लेते हैं Question है, rearrange the parts of the sentence in correct order ठीक है दोस्तो, हमें एक statement गिवाएन है जिसको different parts में divide कर दिया गया है अमन different parts को इस तरीके से range करना है कि proper meaning निकल कर आए है, आए पढ़ते हैं क्या लिखा है Today India looks P to be an on course Q of developed nations are to join the league ठीक है दोस्तो, तो जो statement हमाले start हो रही है वो start हो रही है Today India looks ठीक है friends अच्छा, अगर मैं आपसे एक बात बता हूँ यहाँ पर जो आप statement पढ़े P और R वो दोनो statement 2 से start हो रही है और 2 एक preposition है यह हम सब लोग जानते है तो दोस्तो कहीं न कहीं हमें पता चल गया statement यह तो P से start होगी या R से start होगी अच्छा, अब दोस्तो अगर हम R से start कर दें तो P का कोई role नहीं रह जाएगा आगे P का कोई आगे role नहीं जाएगा To be on course का हम क्या करेंगे तो दोस्तो सबसे पहले आपका P आएगा P आगया दोस्तो P के बाद आपका R आएगा simply P के बाद आपका R आ गया और R के बाद आपका Q आजाएगा तो जो statement बनेगी वो बनेगी Today India looks to be on course to join the league of developed nations ठीके friends तो P, R, Q आई ओप्शन चेक करते Option 1 ही आपका P, R, Q है तो Option 1 रही भी दे right answer Thank you 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर होसा आज ही डाउनलोड करें डाउटनेटा या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 84444 उपर